यात्री बस के अंदर एक युवक का शव फंदे पर लटका हुआ मिला परीजनों ने युवक की हत्या की आशंका जताई वहीं कारवाई के लिए परीजनों ने सड़क को जाम कर दिया महियर्धाना शेत्र के हाउजिंग बोट कॉलोनी में इस्थेद बस स्टैंड पर खड़ी बस के अंदर युवक का शव लटकता हुआ मिला सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुची वह पंचनामा बना कर चली गई घटना की सूचना मिलतक युवक के परीजनों को दी गई युवक की पहचान गुड़ू साकित के रूप में हुई मुरतक यूवक बस में ही खलासी का काम करता था पुलिस की कारवाई ने नाखुश मुरतक के परीजन ने माशारदा देवी मंदिर के जाने वाले मार्ग को जाम कर बंद कर दिया मुरतक यूवक के पिता का आरोप है कि बस के मालिक द्वारा हत्या कर डेड बॉड़ी लटकाई गई है उनकी डेड बॉड़ी मिली है हमें यकीन है कि उन्हें मार कर टांगा गया है घटना के बारे में जानकारी देते हुए SGOP राजीव पाठक ने बताये कि मामला दर्च कर लिया गया है तो मैं होगा चल्दी बहा गया हूं आया गया हूं यहां मज्या हूं कि माया उथा हूं हत्था बावा पहुंच गाऊ हूं फिर आठ वज के एक तालिस मिनट मा लगा हूं तो कहीं कि मौहीं मालिक नहीं आमदें ड्राइबर फोन कर दाए माली काने माली कानी का सब्सक्राइब तर्रिमी प्रण्स कर दोडब करने हूं और यह 1.2 फोन कोई उठा आए नही रहा राध में फोन किया है मैं बात किए हूं कोई नहीं है ड्राइबर फोन कर दिया मालिक को मालिक मेरे को यहां से लिए जा रहे हैं यहां गाड़ी में रहने के लिए अब कल रात में पुलिस को सूचना मिली थी कि एक अग्यात विक्ति एक बस में फांसी लगा कर धूला हुआ है तकाल पुलिस वहां पर पहुंचा और दरवाजे को बस के खुलवा के देखा तो उसकी पहचान बस के खलासी के रूप में हुई उसका नाम बुड्डू साकेत पता चला उसके परिजनों को तत्काल सूचना दी गई परिजन आये परिजनों ने कुछ आरोप लगाए जिस संबंद में पुलिस ने जाच के लिए पियम के लिए बॉड़ी को भीजा है उसके बाद जिन जिन तत्यों पर वो जांच चा रहे हैं उन सभी तत्यों पर भी जांच की जाएगी और कोई भी ऐसी संदिक दबात पाई जाएगी तो उस पर तत्काल कारवाई की जाएगी आप देख रहे हैं डखल न्यूल